इन दिनों जिला डोडा में स्कूल के अध्यापकों की ही आपस में नहीं बन रही है जिला डोडा के एक स्कूल में एक अध्यापक बना दूसरे अध्यापक के केरियर का दुश्मन सोशल मीडिया पर वीडियो हुआ वाइरल फैसला होगा आज नहीं तो कल इन दिनो सोशल मीडिया पर एक वीडियो टेजी से वाइरल हो रहा है उस वीडियो में चार लोग दिखाई दे रहे हैं और आरोप ये लगाया जा रहा है कि जिस समय इन अधियात्कों को स्कूल के बच्चों को पढ़ाना था उस समय ये आराम फर्मा रहे थे आखिरकार इस वीडियो में कितनी हकीकत है इस सब पर हमने एक रिपोर्ट तयार की है इस रिपोर्ट को अन तक ज़रूर देखेगा इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरिल हो रहा है जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि मुश्ताक नामक टीचर को जिस समय क्लास्रूम में बच्चों को पढ़ाने जाना चाहिए था और समय वो स्टाफ रूम में आराम फर्मा रहे थे इस वीडियो को तो बहुत सारे लोगों ने ध्यान से देखा होगा लेकिन जरा अब इस वीडियो को हमारी नजर से देखिए इस वीडियो में आपको चार लोग दिखाई दे रहे होंगे जो आपस में बातचित कर रहे हैं लेकिन जरा दिवार पर ठंगी इस घड़ी पर भी ध्यान दीजेगा जिस पर टाइम 12 बचकर 45 मिनट है जब ये सब टीचर आराम फर्मा रहे थे किसी ने चुपके से इनका वीडियो रिकॉर्ड कर दिया तो स्कूल के किसी स्टाफ के करमचारी ने वीडियो बनाया लेकिन वो करमचारी ये बताना भूल गया कि उस दिन शुकरवार था और शुकरवार के दिन बच्चों को ब्रेक 12 बच कर 40 मिनट पर होती है इस सब पर जब हमने स्कूल स्टाप से बात की तो सुनिये उनका क्या कहना था असल में हमें भी शीफ का कोई नॉलिज नहीं था हमने भी खुछ सोचल मेडिया पर यह देखा तो हम भी बहुत ज्यादा शॉक्ट हुए यह सब देखके ऐसा कुछ आज तक हमने देखा नहीं है हमारे स्कूल में आज तक कभी ऐसी चीज हुई नहीं है तो हमने फिर बाद में जब हमने देखा हमने सोड़ा सा इंवेस्टिगेट किया कि असल में बात क्या है कैसे किसने क्या क्या तो फिर हमें पता चला कि हमारे ही स्कूल के किसी एक कोई एक स्टाफ का मेंबर है जिसने ही वीडियो बनाया हुआ है असल में हमने फिर देखा ये वीडियो कब का है क्या है तो हमें पता चला ये असल एक्षिरी ये फ्राइडे के दिन वीडियो बनाया गया है तो फ्राइडे की दिन आपको पता है कि दिन के टाइम लॉंग रिसिस होती है तो मेर मेंबर जो है वो नमाज के लिए चले जाते हैं और फिमेर्स स्टाफ रूम जो है वो यहीं विरांता है अधा और उस वकट टाइम जो था बारा चालीस का टाइम था उसमें शाइब मैंच बाचे खाना घा रहे थे और उस वकट यह कुछ स्टाफ मेंबर्स जो हमारे थे यह ऑफिस में बैठे हुए थे तो बारा चालीस के बाद का ही कोई एक बज़े का शाय भी आइटिंक यह वीडियो बना हुआ है तो उस वकट ब्रेक का टाइम था और बच्चे जो है वो खा है कि युक तो उनका उनकी कुछ गगब्लम है तो वो शायद महां पे इस मैने फिशी वीडियो में देख अब होहाँ पर लेके लेकिन や बहुआ है दिसक्त शेडर का नहीं इस सब्सक्राइब्स वुट में गटीं हुए थे तो उसी चीज का अबब्स चीज का कुछ इशु आगे पीछे भी हम घरू में बैठते हैं या हर स्कूर में होता है हर स्कूर में हर डिपार्टमेंट में स्टाफ में फ्री टाइम में तो हम बैठ के बाते करती ही है तूटली बड़ी बात हुए थी जितना इसको हाइलाइट हुए है स्टाफ के करमचारियों का कहना है कि 12 बच कर 40 मिनिट पर ब्रेक होई उस दिन शुकरवार था मेल टीचर निमाज पढ़ने गए थे और फिमेल टीचर स्टाफ रूम में अपना समय बता रहे थे लेकिन ऐसे में जब मेल टीचर ब्रेक के टाइम पर आराम फर्मा रहे थे किसी स्टाफ के मेंबर ने उनका चुपके से वीडियो शूट कर लिया और सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया है जरूरी नहीं है कि जो तस्वीर आपको सामने दिखाई जाए वही सही हो यहाँ सवाल यह है कि अगर कोई अधियापक ब्रेक टाइम में रेस्ट करता है तो क्या उस अधियापक को इसका भी आधिकार रही है हैरानगी की बाद यहाँ पर यह है कि एक अधियापक भी दूसरे अधियापक की कैरियर का दुश्मन बना हुआ है जिस समय ब्रेक टाइम था अधियापक आराम कर रहे हैं कोई दिक्तत रही है क्योंकि दिन भर अगर वो अधियापक बच्चों को पढ़ाते हैं तो उनका भी यह हग बनता है कि थोड़ी देर वो आराम करें लेकिन लगता है कि कुछ लोगों को ये भी रास रही आ रहा है कि अधियापक आराम क्यों फर्मा रहे हैं और आराम उस समय फर्मा रहे थे जिस समय ब्रेक टाइम चल रहा था अब देखना यहां पर यह है कि दिस्टिक प्रशासन इस पूरे मामले को किस परकार से देखता है क्योंकि शुकरवार का दिन था समय 12 बचकर 45 मिनट हुए थे औ ब्रेक टाइम 12 बचकर 40 मिनट करते हैं किसी ने इस अधियापक की छावी खराब करने के लिए सोशल मीडिया पर यह वीडियो वाइरल कर दिया है अब लोग देक्तरिये स्ट्रे टॉक्स अब मुझे अरिदेव ठाकुर को दीजिए जाज धन्नवाद